ये आकाशवाणी है। अब आप आशुतोष जैन से समाचार सुनिए। असम सरकार ने कोकराझार में हाल की हिंसा को देखते हुए केंद्र से अर्धसैनिक बलों की 10 अतिरिक्त टुकड़ियां मांगी हैं। आकाशवाणी से बातचीत में राज्य के गृह सचिव जीडी त्रिपाठी ने बताया कि कोकराझार जिले में सुरक्षा बलों ने सत्रह हथियार बरामद किए हैं और 60 असामाजिक तत्वों को गिरफ्तार किया गया है। हाल की हिंसा में मरने वालों की संख्या दस हो गई है, आठ लोग घायल हो गए हैं। सुरक्षा बलों ने आज सुबह बोडोलैंड क्षेत्रीय परिषद की कार्यकारिणी के एक सदस्य और बोडोलैंड पीपुल्स फ्रंट के नेता मोनो कुमार ब्रह्मा को कथित रूप से हिंसा में शामिल होने के आरोप में कोकराझार से गिरफ्तार किया है। बोडोलैंड पीपुल्स फ्रंट राज्य में कांग्रेस सरकार में सहयोगी है। इस बीच समूचे कोकराझार जिले में आज तीसरे दिन भी अनिश्चित काल का कर्फ्यू जारी है। कानून और व्यवस्था पर निगरानी रखने के लिए वरिष्ठ पुलिस अधिकारी जिले में तैनात हैं। बृहस्पतिवार से ही सेना फ्लैग मार्च कर रही है। आंध्र प्रदेश में कल हैदराबाद में बेकाबू भीड़ के पथराव से पांच पुलिसकर्मियों सहित दस लोग घायल हो गए और एक दर्जन से ज्यादा वाहनों को नुकसान पहुंचा। भीड़ पर काबू पाने के लिए पुलिस को पुराने शहर के नौ स्थानों पर लाठीचार्ज करना पड़ा और आंसू गैस छोड़नी पड़ी। हैदराबाद के पुलिस आयुक्त अनुराग शर्मा ने बताया कि स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में है। संसद के शीतकालीन सत्र में सरकार की रणनीति तैयार करने के लिए प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कल यूपीए सहयोगियों को अपने आवास पर रात्रि भोज में आमंत्रित किया। संसद का शीतकालीन सत्र 22 नवंबर से शुरू हो रहा है। लोकसभा के नेता और केंद्रीय गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे ने विभिन्न नियमों के तहत अनेक दलों के नोटिस के बारे में सहयोगियों को जानकारी दी। प्रधानमंत्री ने भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी, लोकसभा में विपक्ष के नेता सुषमा स्वराज और राज्यसभा में विपक्ष के नेता अरुण जेटली को आज रात्रि भोज पर आमंत्रित किया है। सरकार ने कहा है कि 2G spectrum नीलामी से मिले परिणाम को सफलता या विफलता के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि नीलामी की प्रक्रिया से स्पेक्ट्रम की बाजार आधारित वर्तमान कीमत दिखाई देती है। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा कि सरकार नीलामी की विफलता का जश्न नहीं मना रही है और इस दिशा में आगे काम करती रहेगी। उन्होंने कहा कि जल्दी मंत्री समूह की बैठक में अगला कदम तय होगा। विमानन कंपनी किंगफिशर एयरलाइंस को आज अपने कुछ कर्मचारियों को मई का वेतन देना शुरू करेगी, लेकिन पायलटों और इंजीनियरों के वेतन के बारे में कोई जानकारी नहीं है। विजय माल्या के स्वामित्व वाली किंगफिशर दिवालिया होने की कगार पर है और इसका उड़ान भरने का लाइसेंस निलंबित किया जा चुका है। कंपनी ने घोषणा की थी कि कर्मचारियों का मई तक का वेतन दीपावली तक दे दिया जाएगा। गजा में इसराइल के ताज़ा हमलों में मरने वालों की संख्या 28 हो गई है, जबकि 270 लोग घायल हो गए हैं। दूसरी तरफ गजा पट्टी से इस्लामी उग्रवादियों के रॉकेट हमलों में दक्षिणी इसराइल में तीन लोग मारे गए हैं, 19 घायल हो गए हैं। मिस्र के प्रधानमंत्री हिशाम कंदील ने गजा पट्टी पर इजरायली हमलों की निंदा की है। शुक्रवार को अचानक गजा पहुंचे श्री कंदील ने कहा कि ऐसे संकट पर खामोश नहीं रहा जा सकता और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को ये हमले रुकवाने के लिए आगे आना चाहिए। अमरीकी राष्ट्रपति बराक ओबामा की ऐतिहासिक म्यांमा यात्रा से पहले अमेरिका ने वहां से होने वाले ज्यादातर आयात से प्रतिबंध हटा लिए हैं। अमेरिका ने ये प्रतिबंध एक दशक पहले लगाए थे। अमेरिकी अधिकारियों ने बताया कि इस कदम का उद्देश्य म्यांमा में राजनीतिक सुधारों का समर्थन करना तथा आपसी व्यापार के नए अवसर उपलब्ध कराना है। श्री ओबामा पहले अमेरिकी राष्ट्रपति हैं जो म्यांमा जा रहे हैं।
श्रीलंका में एलटीटीई के पूर्व नेता सेल्वरास पद्मनाथन ने कहा है कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या के सिलसिले में 2010 और 2011 में सीबीआई ने उनसे पूछताछ की थी। पद्मनाथन इस समय श्रीलंका की हिरासत में है। भारत ने पद्मनाथन को इंटरपोल की वांछित सूची में रखा है। श्रीलंका के समाचार पत्र डेली मिरर में आज प्रकाशित एक भेंट वार्ता में पद्मनाथन ने दावा किया कि सीबीआई को उसने जो जानकारी दी थी, उससे सीबीआई संतुष्ट लगती है। उसने राजीव गांधी की हत्या में निर्दोष होने की बात कही थी। सुल्तान जौहर कप हॉकी प्रतियोगिता में आज भारत अपने पांचवें और अंतिम लीग मैच में मेजबान मलेशिया से खेलेगा। प्रतियोगिता में भारत पहले ही फाइनल में पहुंच चुका है। चार मैच जीतकर दस अंक के साथ वो तालिका में सबसे ऊपर है। आज के अन्य लीग मैचों में जर्मनी का मुकाबला पाकिस्तान से और न्यूजीलैंड का ऑस्ट्रेलिया से होगा। इनके नतीजों से तय होगा कि फाइनल में कौन सी टीम पहुंचेगी। फाइनल मैच कल होगा। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।